Hello everyone and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, सब बहुत बढ़िया होंगे। तो जी दिन है आज शुक्रवार का और टाइम हो रहा है सुबह के जो है छः बजे हैं, अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। और यहाँ पे जो है मैं कर रही हूँ खाना बनाने की तैयारी। सबसे पहले मैंने दूध आ गया था तो दूध रख दिया है उबालने। उसके बाद खाने में आज बनेंगे गो आलू गोभी की सब्ज़ी, क्योंकि टिफ़िन ये लेकर जाते हैं तो आलू गोभी की सब्ज़ी नहाने से पहले मैं आलू गोभी वगैरह सब काट के गई थी और लहसुन प्याज वगैरह जो ये देखिए मैंने तैयार किए हुए हैं। लहसुन प्याज मैं चॉप करके रख के गई थी और टमाटर, एक हरी मिर्च उसमें तैयार बिल्कुल करके गई थी। नहाने के बाद आकर तुरंत ही मैंने जो है सब्ज़ी छोंकने शुरू कर दी थी। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल लिया है और उसमें साथ ही ये लहसुन प्याज और टमाटर, हरी मिर्च बिल्कुल साथ में डाल दिए हैं। उसके बाद यहाँ ऐड करूँगी बेसिक मसाले, हल्दी, नमक, मिर्च और सूखा धनिया। इसके अलावा और कुछ अलग से कुछ नहीं डालती हूँ मैं। और थोड़ी सी देर मसाले को पकाएँगे ताकि हल्के से जो है इसका ऑयल सेपरेटेड हो जाए। उसके बाद जो है मैं इसमें ऐड कर दूँगी आलू गोभी ताकि थोड़ी देर के लिए कसे उसमें जो है ना नमक मिर्च वगैरह गोभी में अच्छे से चले जाएँ। दूसरी गैस पे रखा हुआ था दूध उबालने के लिए और गैस भी तेज़ ही की हुई थी ताकि साथ साथ दोनों चीज़ों को जो है मैनेज कर सकूँ। तो यहाँ पे जो है मसाला अच्छे से भुन चुका है, अब इसमें ऐड कर दूँगी मैं कटी हुई आलू और गोभी। और थोड़ी देर के लिए इसे अच्छे से कसने देंगे क्योंकि सब्ज़ी को अच्छे से कसने देना चाहिए, तभी सब्ज़ी जो है अच्छे से बनती है। इतने यहाँ पे ये गोभी वगैरह में जो है मसाले में कसती है, इससे इतने ही दूसरे कामों को साथ के साथ निपटा देती हूँ कि मशीन को मैं भर देती हूँ क्योंकि पानी जो है चला हुआ था, मोटर चली हुई थी नीचे, तो मैंने सोचा कि मशीन भर दूँगी और साथ के साथ घुमा भी दूँगी। छोटे छोटे कपड़े वगैरह जो हैं सब घूम जाएँगे। तो यहाँ पे मैं तीन चम्मच डाल दिया है मैंने सरफ, बड़ी चम्मच रखी हुई है डब्बे में तो इसी बड़ी बड़ी सी चम्मच है ये, तो तीन चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। और वाइट कपड़े और जो छोटे छोटे से कपड़े हैं बच्चों वाले वो मैं इसमें सबसे पहले डाल दूँगी। इतने मेरी सब्ज़ी जो है बनेगी तो इतने जो है मैं अच्छे से आ, और जो बाकी के काम है वो निपटा दूँगी। यहाँ पे मैंने छोटे छोटे कपड़े जो हैं डाल दिए हैं इसमें। उसके बाद सब्ज़ी छोंकने के बाद जो है बर्तन हो जाते हैं थोड़े बहुत, जैसे जिसमें दूध वगैरह आया था, और ये भी साथ के साथ ही मैं धोती जाती हूँ क्योंकि इससे ना काम बढ़ता नहीं है, दिक्कत नहीं होती है बाद में। बर्तन जो हैं बिल्कुल इकट्ठे नहीं होते, तो साथ के साथ मैंने सारे जो हैं धोकर रख दिए हैं। और कुकर की भी मैंने साथ ही गैस बंद कर दी है। अब इसमें दो सीटी लगाऊँगी सिर्फ, क्योंकि दो सीटी के बाद जो है अच्छे से गोभी भी गल जाएगी और आलू भी जो है गल जाएँगे। तो यहाँ पे इतने सीटी आती है, इतने में सब्ज़ी बनती है मेरी, इतने में मैं और बाकी के काम जो है निपटा देती हूँ। और उसके बाद जो है मैंने आटा वगैरह गूंदना है। तो यहाँ पे जो देखिए सब्ज़ी जो है बन चुकी है मेरी, मैंने कुकर खोल दिया है और सब्ज़ी का कलर जो है बहुत ही सुंदर आया है। आप लोग भी देखिए बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनी है, देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है।
और इनके टिफ़िन के लिए निकाल के रख दूँगी, क्योंकि इनके टिफ़िन में ठंडी करके रखनी होती है ना तो उसको अच्छे निकाल के रख दूँगी थोड़ी देर के लिए फ्रिज में, क्योंकि अगर गर्म सब्ज़ी टिफ़िन पैक करके लेकर जाते हैं तो है ना सब्ज़ी बुझ जाती है, डर रहता है कि सब्ज़ी ख़राब ना हो जाए तो वहाँ पर इसलिए कोई फ्रिज वगैरह नहीं है ना तो इसलिए दिक्कत होती है तो ठंडी करके सब्ज़ी हमेशा से रखती हूँ। तो जी बारी आ गई थी आटा गूंदने की तो मैं सबसे पहले आटा छान लेती हूँ, क्योंकि मैं छान कर बहुत से जो है ना कि छान कर डब्बे में अलग रख देते हैं, वो मैं नहीं रख पाती क्योंकि इतनी जगह नहीं है मेरी किचन, आप देख ही रहे हैं इतनी बड़ी नहीं है, छोटी किचन है तो मुझे कभी कभी प्रॉब्लम होती है। तो इसीलिए ना मैं छान वगैरह के और वैसे भी डब्बे वगैरह रखने के लिए वैसे इतनी जगह नहीं है तो ऊपर से एक डब्बा और बढ़ा लूँ मैं तो मैं बस बड़े बर्तन में ही आटा रखती हूँ और साथ के साथ जो है रोज़ की डेली का जो है छानती हूँ। यहाँ पे जो है आटा भी बस गूंद ही गया था, उसके बाद जो है इतने ये लेकर आ गएँगे, ये लेकर आ जाएँगे, नाश्ता वगैरह लेने गए हैं। तो इतने में अपना काम जो है बाकी का निपटा दूँगी। टाइम अभी ज़्यादा नहीं हुआ था और उठ तो मैं जल्दी गई थी, साढ़े पाँच बजे ही आँख खुल गई थी तो झाड़ू वगैरह लगाई थी मैंने और हल्का सा पोछा वगैरह भी लगा दिया था। उसके बाद जो है मैंने दिया, नहा धोकर दिया बाती करने के बाद मैंने व्लॉग स्टार्ट किया था। तो यहाँ पे जो है चाय मैंने रख दी है और थोड़ी सी हेल्प ये भी कर देते हैं चाय वगैरह में, बाकी और काम तो नहीं करते हैं लेकिन चाय वगैरह रखने में हेल्प कर देते हैं। तो ये चाय नाश्ता करने के बाद आ गई थी बारी रोटियाँ सेकने की। रोटियाँ सेकने का काम जो है थोड़ा बड़ा होता है क्योंकि उसमें क्या होता है ना कि रोटियाँ सेकने में टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। पच्चीस पच्चीस से तीस मिनट लग ही जाते हैं या फिर बीस से पच्चीस मिनट लगा लो, इतना तो लग ही जाता है क्योंकि रोटियाँ ये खा कर जाते हैं, लेकर जाते हैं और मैं साथ ही अपनी भी रोटियाँ साथ में ही बना लेती हूँ क्योंकि दिक्कत होती है ना बाद बाद में फिर बच्चे अगर बीच में मांग लें तो इसलिए प्रॉब्लम होती है और बच्चों का कुछ नहीं पता, उन्हें जल्दी भूख लग जाए या नहीं लगे, उनका कोई भरोसा नहीं होता तो इसलिए जो है रोटियाँ जो है साथ में सेक कर रख देती हूँ। यहाँ पर मैं अपनी और बच्चों की रोटियाँ जो है सेक कर रख लूँगी। तो जी यहाँ पर जो है रोटी सेकते ही सबसे पहली रोटी जो होती है, मैं हमेशा से ही, ये मेरा रोज़ का काम है, मैं हमेशा सबसे पहले जो है पहली रोटी जो है उसमें दो चार, दो, सॉरी, एक चम्मच चीनी रख के जो है मैं गाय को रखती हूँ, क्योंकि वो गाय की रोटी जो है हमेशा हमेशा से ही हम पहुँचाते हैं, क्योंकि अच्छा लगता है गाय को रोटी दे देते हैं तो अच्छा लगता है। तो हमेशा जब भी पहली रोटी जो बनती है ना, वो पहली रोटी मैं हमेशा से ही गाय को देती हूँ। यहाँ पे मैंने पहली रोटी जो है सेक दी है और कर दी है पैक, क्योंकि पहली रोटी घर से निकल जाए तो अच्छी होती है, तो हम हमेशा गाय को ही देते हैं पहली रोटी। सबके अपने अपने रूल होते हैं, सबके अपनी अपनी मान्यताएँ होती हैं। देखिए मैं इसमें किसी को फोर्स नहीं करती हूँ, लेकिन मैं शुरू से यही करती हूँ कि मैं पहली रोटी हमेशा से ही गाय को देती हूँ।
तो इसमें कोई ये नहीं है कि मैं आप लोगों को बता रही हूँ या आप लोग भी कीजिए, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। जिसका जिसमें मन ठुकता है तो वो वो चीज़ वही करता है। तो हमारा मन करता है कि हम पहली रोटी गाय को दें तो मैं हमेशा से ही शुरू से पहली रोटी जो है गाय को देती हूँ। तो यहाँ पे दूसरी तरफ़ जो है धैर्य भी उठ गया था और उसने शायद मेरे लिए एक काम भी फैला दिया था, क्योंकि सुबह सुबह बच्चों का जो काम होता है फैलाने का, बस उसने वही जो है फैला दिया था। तो इसलिए मुझे जल्दी जल्दी रोटियाँ और सेकनी पड़ रही थी ताकि जो है जल्दी से अच्छे से काम हो जाए और फिर उसके बाद जो है, क्योंकि इनको भी जाना था, इतने ये नहा रहे थे, बोल रहे थे इतने नहा लूँगा तो इतने मैं इनका टिफ़िन वगैरह पैक कर दूँगी और फिर उसके बाद जो है खाकर ये सीधे निकल जाएँगे। टाइम भी अभी ज़्यादा नहीं हुआ था, एक डेढ़ घंटा ही हुआ था। इसके बाद जो है तो यहाँ पर जो है मेरी रोटियाँ वगैरह सब बन चुकी हैं। अब बारी आती है बर्तन वगैरह धोने की तो परात में सबसे पहले भर देंगे पानी, क्योंकि आटा जो है ना सूख जाता है तो इसलिए जो है आटे, वो परात में जो है पानी भर के रखना होता है। तो उस बीच जी मैंने धैर्य ने जो है पोटी भी कर दी थी तो उसको पोटी वगैरह धुला के, नहला धुला के अच्छे से उसके बाद मैं आ गई थी दोबारा से किचन में। मैंने बर्तन वगैरह धोने स्टार्ट कर दिए थे और जो पहले बर्तन सिंक में पड़े हुए थे वो बर्तन मैं सबसे पहले धो लूँगी। उसके बाद जो है कुकर वगैरह खाली करके और उसके बाद जो है मैं धोऊँगी। चाय वगैरह के जो बर्तन थे वो पड़े हुए थे और जिसमें हम लोगों ने चाय पी थी और यही बर्तन थे किचन में सिंक में। तो उसके बाद जो है मैं इनको धोने के बाद जो है आ गई थी कुकर पे और यहाँ पे कुकर की जो सब्ज़ी बची हुई है उसको मैं निकाल के रख दूँगी। ज़्यादा सब्ज़ी नहीं बनाती हूँ तो उसी के अकॉर्डिंग बनाती हूँ। वो लेकर चले गए हैं, वो खाकर चले गए हैं और जो बची है उसमें हम तीनों, मैं, उर्वी, काव्या, हम तीनों खा लेंगे क्योंकि हिसाब से ही बनाना चाहिए, चाहे दोनों टाइम बना लो, बासी खाना नहीं खाना चाहिए। तो कभी कभी ऐसा होता है कि सुबह की सब्ज़ी मैं शाम को खा लेती हूँ, अदरवाइज़ मोस्टली टाइम ऐसा होता है कि मैं शाम को बनाती ही बनाती हूँ। और यहाँ पे जो है मयूर जग में भी थोड़ा पानी बचा हुआ था तो मैंने जो उसकी सारी बोतलें जो हैं भर दी थी। बाकी की जो बच्चों की बोतल अलग होती है ना, उर्वी काव्या की बोतल अलग है, तो वो आ, मैंने भर दी थी। और उसके बाद जो है मयूर जग को भेज दिया था नीचे। और यहाँ पे आ गई थी बारी कुकर वगैरह धोने की।
अब मेरे सारे बर्तन जो है धुल चुके थे, बस मयूर जग को धो के मैं पहुँचा दूँगी नीचे जो है, नीचे आरओ लगा हुआ है मेरी जो देवरानी के यहाँ पर है, तो वहीं से हमें भर कर लाना पड़ता है पानी। तो मैं इसे भेज दूँगी नीचे, इतने वो भर देगी। जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं इसे उठाकर ले आऊँगी। तो जी सारे बर्तन वगैरह सब धुल चुके हैं, अब बारी आती है किचन साफ़ करने की। तो यहाँ पर जो है आ, सारे बस भगोने को मैंने इसलिए खाली नहीं किया है दूध का, क्योंकि इतना बड़ा बर्तन मेरे पास कोई है नहीं, दूध ज़्यादा है तो किसी बर्तन में नहीं आएगा, तो मैं उसको ऐसे ही रख दूँगी और शाम के टाइम तक जब तक दूध कम होगा फिर उसके बाद जो है जग में निकाल के रख दूँगी। यहाँ पे बारी आती है गैस साफ़ करने की। तो जी यहाँ पर जो है ना गैस बारी आती है अब गैस को धोने की। यहाँ गैस को भी मैं साथ के साथ ही मान दूँगी, जैसे मैंने स्टील वगैरह के बर्तन में मानती हूँ ऐसे इसको भी मान दूँगी साबुन से। इससे जो है गैस में बहुत अच्छे से चमक आ जाती है स्टील के बर्तन की तरह ही। तो सारी सफाई मैंने स्लेब वगैरह भी सारी मैंने मांज दी है अच्छे से, और जो गैस के चूल्हे हैं वो रह गए थे और उनको भी मैं अच्छे से, कभी कभार ऐसा होता है ना कि थोड़ी बहुत चाय वगैरह निकलती रहती है, निकल जाए जैसे इनसे कुछ इनसे हो जाता है ज़्यादा ये काम है ना, इनसे होते है कि चाय वगैरह निकल जाती तो ये ना गंदे हो जाते हैं, तो इसलिए भी इनको भी साथ के साथ ही, वैसे इनको डेली ही मांजती हूँ। हाथ की सिंक को भी साथ के साथ ही मांज देती हूँ, क्योंकि इसके बाद तो किचन का कोई काम होगा नहीं। तो यहाँ पर जो है किचन का काम हो गया था ख़त्म, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था, अभी पौने नौ करीब ही टाइम हुआ था और यहाँ पे मेरी किचन जो है हो गई थी क्लीन। तो जी इस व्लॉग को मैं करती हूँ यहीं पे ख़त्म और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबा।